बाला खातून, बाला हातून, बाला खातून क्या कर रही है ये पूरी दुनिया इस वक्त तुम्हें मुझसे चीनने की कोशिश कर रही है लेकिन मैं नहीं जुकोंगा किसी के भी आगे मुझे पता है उस्मान लेकिन मैं नहीं चाहती कि कोई हमारी वजह से मुसीबत में पड़े या किसी के घर में आग लगे हम हमेशा मुसीबतों में ही घिरे रहते हैं तुम्हारी हर मुसीबत पे मेरी जान कुर्बान बाला खातून कहा है अधाबाली कहा है सिल जान खातून उनके पास हाथ मंगने जाएगी तुम्हारा आईउं के साथ गए हैं आईउं के साथ गए हैं तो तुम यह क्या कर रहिए हो बता मुझा बाबा को यही मुनासिब लगा था उस्मान साब बाला खातून बताएं क्या छुपा रही है मुझ से मैं ये नहीं बता सकती हुस्मान साथ बाला खातुम कैसे नहीं बता सकती बाला खातुम देखें आप इस कबीले का मुस्तक्बिल है मैं आपको मजीद खत्रे में नहीं डाल सकती बाबा भी ऐसा नहीं चाहते मुझे जाने दें अब चलो बाला बदाए बगैर नहीं जा सकती तुम्हारे बाबा कहा है आखरी सब क्या हो रहा है अगर सच नहीं बताया तो इस वदूत से एक कदम भी बाहर ने रखवाएंगे बाबा को जब आपको पता चला तो मुझे यहां बेजा उन्होंने आपके लिए वो खुद को गुर्बान कर देंगे मेरा ख्याल है नहीं यानि कि वो यानिस आपकी खादिर यानिस को खजाना वापिस कर देंगे बाबा एसा नहीं कर सकते वो जानती हो कि वो कहा गए होंगे मुझे खुद भी नहीं मालूम कहा है वो जाते हुए उन्होंने जो कहा था वो दिमाग में गुझ रहा है कहा जमीन से उच्छे हैं जमीन की तरफ ही जा रहे हैं ती चड़ अलग करो और खजाने तक पहुँचो शेख अदाबाली जान गया समझ के वो कहा होंगे बाला खातुम उनकी फिकर मत कीजिये बाबा कहा है जान गया हो मैं कैसे पहले मैं जाके शेख अदाबाली को काफिरों से बचाओंगा फिर उनसे रिष्टे का तकासा करूँगा मैं मैं मारा मुकदर होंगी अगर अल्ला ने चाहा करी पार्वश्य का सम्हें झाल झाल